तो hey guys good morning and welcome back in our new video. तो आई होप कि सभी लोग स्वस्थ और मस्त होंगे और आगे भी ऐसे रहेंगे। तो गाइस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं आने वाले 7th Anniversary event के बारे में, जो कि दोस्तों free fire का जो है सबसे बड़ा मेगा इवेंट होता है और इसके अंदर आपको बहुत सारे जो फ्री रिवार्ड हैं वो देखने को मिलते हैं, ओल्ड आइटम जो है वो रिटर्न पे आते हैं। इसके अलावा ऐसे इवेंट देखने को मिलते हैं जो कि साल भर कभी नहीं आते हैं, लेकिन एनिवर्सरी के टाइम पे आपको जरूर देखने को मिलते हैं, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। इसके अलावा दोस्तों बहुत सारे comment वगैरह का जो रिप्लाई है वो आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों और भी कुछ छोटे मोटे इवेंट्स वगैरह के बाद बारे में बात करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इन गेम इवेंट के बारे में। तो हमारे गेम के ऊपर दोस्तों आ चुका है न्यू हाइपर बुक टॉपअप, जिसके बारे में मैंने आपको बताया हुआ था। तो यहाँ पे आपको 100 डायमंड में जो है हाइपर बुक मिल रही है। बाकी अगर आप और टॉपअप करते हैं तो आपको 20-20 टोकन मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों 20-20 टोकन मिलेंगे तो उतना कोई इससे इफेक्ट पड़ने वाला है नहीं, क्योंकि आपको यहाँ पे पूरी हाइपर बुक को कंप्लीट करने के लिए बहुत सारे टोकन चाहिए होंगे। तो मेरे हिसाब से आप हाइपर बुक से अच्छा यहाँ पे स्पिन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे अगर आप स्पिन करेंगे तो आपका जो भी फेवरेट रिवार्ड है, ऐसा तो नहीं है कि भाई पूरे हाइपर बुक के रिवार्ड आपको चाहिए, आपको बस या तो एक दो रिवार्ड चाहिए होंगे, या तो इमोट चाहिए होगा, या गन स्किन चाहिए होगा। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है यहाँ से कोई भी चीज़ को निकाल सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो है अपने यूनिवर्सल रिंग टोकन भी यूज में आ रहे हैं। तो ये गरेना वालों ने काफ़ी बढ़िया किया है कि भाई चलो जितने भी इवेंट आ रहे हैं अभी जो है सारे इवेंट में जो है अपने को ये वाले जो वाउचर हैं वो देखने को मिल रहे हैं, ये वाले टोकन देखने को मिल रहे हैं। तो ये चीज़ बढ़िया करी हुई है। तो आप लोग भी कुछ स्पिन कर सकते हैं अगर आपको निकालना है। मैं तो बस आपको टेस्ट के लिए दिखा रहा था एक दो स्पिन करके, हालांकि आपको पता ही है कि दो चार स्पिन में तो कुछ मिलता है नहीं। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया कर रखी है, तो आप लोग बताना कि क्या आप लेने वाले हो। इसके अलावा न्यू एयर ड्रॉप भी आ चुका है भाई, लेकिन 3 वाउचर मिल रहे हैं तो भाई ये तो बेकार एयर ड्रॉप है, तो उसको लेने का कोई फ़ायदा है नहीं। लेकिन हो सकता है कि अभी उनतीस रुपये में दिखा रहा है, तो इसके बाद जो है दोबारा जो नया एयर ड्रॉप आए वो भी उनतीस रुपये में आ सकता है। तो मैं वेट कर रहा हूँ और देखते हैं कोई एयर ड्रॉप वगैरह आता है या फिर नहीं आता है। आ, बाकी आप लोग बताना कि आपके उसमें क्या एयर ड्रॉप वगैरह आ रहे हैं कंटिन्यू या नहीं आ रहे हैं। इसके अलावा एक भाई ने comment किया कि नेक्स्ट ईवो गन कौन सी आएगी। तो देखो भाई जो नेक्स्ट ईवो गन है ना वो इस ईवो स्कार आने वाली है। हालांकि ईवो स्कार इस अपडेट में ही आने वाली थी, लेकिन पता नहीं गरेना वाले ने लास्ट में उसको कैंसिल क्यों कर दिया। तो इस वाले अपडेट के अंदर दोस्तों यानी कि नेक्स्ट ईवो गन अपनी ईवो स्कार होने वाली है। और आपने एक और चीज़ नोटिस करी होगी कि अभी लगभग हर सर्वर के ऊपर जो हमारी ओल्ड वाली स्कार है उसको रिटर्न पे दिया जा रहा है। तो इसका मतलब ये है, आपको पता ही है कि जब भी कोई नई गन स्किन आती है तो गरेना वाले क्या करते हैं कि पहले ओल्ड आइटम को सेल करते हैं, देन न्यू आइटम को जो है बेच के फिर पैसे कमाते हैं। तो अभी बहुत सारे सर्वर के ऊपर स्कार यहाँ पे रिटर्न पे दी जा रही है। तो इसका मतलब ये है कि नेक्स्ट ईवो गन अपनी स्कार 2.0 ही जो है रहने वाली है। इसके अलावा एक भाई ने कमेंट किया है कि पैराडॉक्स बंडल kab aayega ताकि हम डायमंड कलेक्ट कर सकें। तो देखो भाई पैराडॉक्स बंडल जो है उसके बारे में मैंने आपको तीन चार दिन पहले ही बता दिया था कि तेईस तारीख के दिन आने वाला है और इवेंट कुछ इस तरीके का रहने वाला है, टोकन टावर इवेंट रहने वाला है। लेकिन कहीं ना कहीं थोड़े बहुत चांस हैं कि गरेना कहीं इवेंट चेंज भी कर सकता है। हो सकता है कि आपको टोकन टावर के बदले टोकन व्हील देखने को मिल जाए। तो बिल्कुल श्योर नहीं है इवेंट, लेकिन जहां तक हाई चांस है वो टोकन टावर इवेंट आने का ही है, क्योंकि बाहर के सर्वर के ऊपर भी जो है टोकन टावर का इवेंट दिया गया है। तो भाई आप डायमंड तो आप क्या ही इकट्ठा करते हो क्योंकि दो ही दिन बचे हुए हैं। लेकिन हाँ, इवेंट जब आएगा तो लगभग पंद्रह दिनों का रहेगा, तो उस दौरान आप जो है डायमंड कलेक्ट करके चौदहवें या फिर पंद्रहवें दिन जब खत्म होने वाला रहेगा तब जाके स्पिन करके आप जो है बंडल निकाल सकते हैं अगर आपको निकालना है तो ये बढ़िया तरीका है। बाकी इसके अलावा भाई ने कमेंट किया है कि न्यू ट्रैप बंडल kab aayega और मेरे पास हंड्रेड यूनिवर्सल टोकन है तो क्या मैं ग्लू वॉल निकालूं या फिर कटाना। तो मेरे हिसाब से भाई देखो ग्लू वॉल तो फ्री में भी मिल ही जाती है, तो मेरे हिसाब से तो कटाना निकालना चाहिए क्योंकि कटाना जो है काफ़ी अच्छा है, उसका यूनिक डिज़ाइन है और लुक भी काफ़ी बढ़िया है। तो मेरे हिसाब से तो अगर मैं होता तो मैं तो कटाना ही निकालता। बाकी ट्रैप बंडल के बारे में बात करें तो देखो भाई ट्रैप बंडल जो है पिछली बार एनिवर्सरी में न्यू ट्रैप बंडल आया हुआ था। ओल्ड ट्रैप बंडल तो हालांकि रिटर्न पे नहीं दिए थे, लेकिन इस बार हो सकता है कि आपको ओल्ड वाले ट्रैप बंडल जो हमारे इलाइट पास के बंडल हैं वो देखने को मिल जाए। अगर वो नहीं आते हैं तो अपने इससे पहले वाले जो ट्रैप बंडल हैं वो बंडल आपको देखने को मिल जाएंगे और मिस्ट्री शॉप वगैरह में भी आते रहते हैं, आपको पता ही है ट्रैप वाले बंडल। तो एनिवर्सरी इवेंट आने दो, आपको सारे ट्रैप बंडल रिटर्न देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा भाई ने कमेंट किया है कि क्या ईवो स्कार फेडेड व्हील में आ सकती है। तो देखो भाई जहां तक इंडिया सर्वर की बात है तो ईवो स्कार फेडेड व्हील में बिल्कुल भी नहीं आएगी। ईवो स्कार तो दूर की बात, कोई और ईवो गन भी नहीं आएगी। लेकिन अदर सर्वर के ऊपर देख सकते हैं कल ही यहाँ पर ईवो स्कार की स्किन फेडेड व्हील में दी गई है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी बुरी लगी कि भाई देखो इंडिया सर्वर के ऊपर भी जो है फेड व्हील का इवेंट देना चाहिए। देखो टोकन व्हील का इवेंट काफ़ी महंगा है और उसमें श्योर भी नहीं रहता है कि कोई भी ईवो गन यहाँ पर निकल सकती है। लेकिन देखो बाहर सर्वर में फेड व्हील दिया जा रहा है, तो गरेना वालों से रिक्वेस्ट है और गरेना वालों को हम इसकी कंप्लेन भी भेज देंगे कि भाई देखो फेड व्हील के अंदर जो है अपना ईवो गन एटलीस्ट कुछ ना कुछ ईवो गन तो जरूर देनी चाहिए। हालांकि डेली मत दो, लेकिन दो चार महीने में एक तो देनी चाहिए भाई। इसके अलावा भाई ने कमेंट किया है कि स्कार्फ इवेंट रिटर्न डेट। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया हुआ था कि स्कार्फ के रिगार्डिंग काफ़ी दिनों से अपडेट मेरे पास निकल के आ रहा है, लेकिन दोस्तों इवेंट के बारे में पता नहीं चल पा रहा है और ना ही डेट के बारे में पता चल पा रहा है। इवेंट तो एक हद तक जो है स्कार्फ रॉयल हो सकता है, लेकिन डेट कुछ भी पता नहीं है। तो मुझे जो पर्सनली लगता है मेरे हिसाब से आपको सेवन्थ एनिवर्सरी के टाइम पे ही वो इस जो अपने स्कार्फ हैं वो रिटर्न पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि एनिवर्सरी के टाइम पे इस टाइम इस टाइप के जो इवेंट होते हैं वो काफ़ी आते हैं। इसके अलावा दोस्तों आने वाले कुछ टोकन व्हील के बारे में आपको बता देता हूँ, जो कि आपको बहुत जल्द ही हमारे गेम में देखने को मिलेंगे। सबसे पहला जो टोकन व्हील रहने वाला है वो है अपना एज बंडल का टोकन व्हील। तो मॉनसून और आकी थीम के ऊपर इन बंडल को डिज़ाइन किया गया है। तो अभी तक अपडेट आए हुए एक महीना हो चुका है, लेकिन कोई भी मॉनसून और आकी या फिर कोई भी जो है अपना सिलेक्टेड सीरीज का कोई भी बंडल अभी तक नहीं आ रखा है। तो आप देख सकते हैं मानसून और राखी का कुछ इस तरीके का जो बंडल है वो अपने को यहाँ पे इस तरीके के फैट व्हील में देखने को मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरा पॉसिबल इवेंट आने वाला है वो रहने वाला है आ, अपना वॉरियर विस्प बंडल। तो ये वाला जो अपना थ्रोन, जिसमें थ्रोन वाला एनिमेशन डाला गया है, थ्रोन इमोट वाला, तो ये वाला बंडल भी आने वाले नेक्स्ट मंथ में, जून मंथ के स्टार्टिंग पे या जून मंथ के मिड में आपको देखने को मिल सकता है। बाकी आपको जो है मानसून और राखी वाला जो बंडल है वो जून के लास्ट तक देखने को मिल जाएगा। तो ये जो दो टोकन व्हील मैंने आपको दिखाए, इनके आने के सबसे ज़्यादा हाई पॉसिबल चांस हैं। तो आने वाले दिनों के अंदर अपना अभी तेईस तारीख को यो बंडल आ जाएगा, तो उसके बाद आपको इस तरीके के जो इवेंट हैं वो अपने इंडिया और बांग्लादेश सर्वर के ऊपर देखने को मिलेंगे। तो आप लोग बताना कि आप लोग किस इवेंट का वेट कर रहे हो। इसके अलावा एक भाई ने कमेंट किया है कि भाई ज़ॉम्बी सामुराई बंडल निकालने में कितना डायमंड लगेगा, प्लीज़ पिक माई कमेंट। तो देखो भाई, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ था कि जो अपना सामुराई बंडल है वो कुछ इस तरीके के इवेंट में आने वाला है। इस इवेंट का नाम होता है टोकन व्हील, और टोकन व्हील के अंदर आपको पता ही है कि मैक्सिमम कितने डायमंड लग जाते हैं। लगभग जो है दो हज़ार डायमंड तो आपके लगेंगे ही लगेंगे। अगर by chance universal ring token यहाँ पे रहते हैं तब जाके आपके पंद्रह सौ डायमंड में निकल सकता है, लेकिन अगर टोकन कोई अलग टोकन रहते हैं तब जाके आपको लगभग दो से लेकर ढाई हज़ार डायमंड लगाने पड़ेंगे। देन उसके बाद ही आपको जो है सामुराई बंडल मिल पाएगा। तो आप लोग वेट करो, अपने डायमंड कलेक्ट करो, जब भी इवेंट आएगा तो आप लोग स्पिन कर लेना। यहाँ पे दोस्तों एनिवर्सरी के अंदर अपने इस तरीके के चार पांच बंडल जो है आने वाले हैं, जो कि आपको सेवन्थ एनिवर्सरी स्पेशल देखने को मिलेंगे। हो सकता है इनमें से कोई एक ईवो बंडल भी आपको देखने को मिल जाए। इसके अलावा जो अपना न्यू बैनर है एनिवर्सरी का वो निकल के आ चुका है, तो बैनर पोस्टर आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों फ्री मैजिक क्यूब का भी जो इवेंट है वो कंफर्म हो चुका है। एनिवर्सरी के टाइम पे फ्री मैजिक क्यूब दिया जाएगा एंड मैजिक क्यूब का जो स्टोर है उसको भी अपडेट किया जाएगा। अपने क्लोन बंडल, अपने कुछ और ओल्ड बंडल, कुछ न्यू बंडल आपको देखने को मिलेंगे। देन दोस्तों पिंक डायमंड का इवेंट भी हो सकता है कि आ जाए, क्योंकि पिछली बार भी जब पहले आया हुआ था तो एनिवर्सरी के टाइम पे ही आया हुआ था, तो हो सकता है कि इस बार भी देखने को मिल जाए। एंड इसके अलावा दोस्तों कुछ वाउचर वगैरह निकल के आ रहे हैं जो कि आपको फ्री में मिलेंगे और इन वाउचर को आप जो है अलग-अलग इवेंट में यूज कर पाओगे। जैसे कि ये वाउचर है, इसको आप जो है अपने एनिवर्सरी रॉयल इवेंट में यूज कर पाएंगे। इसके अलावा कुछ और भी वाउचर हैं, तो ये सारे वाउचर जो है आने वाले हैं अपने एनिवर्सरी इवेंट में। तो काफ़ी बड़ा इवेंट आने वाला है, बस आप लोग वेट करो। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको सस्ते में ईवो गन के टोकन वगैरह परचेस करने हैं, डायमंड परचेस करने हैं, तो एच जी गेम शॉप से परचेस कर सकते हैं। कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन हो तो मैंने इंस्टाग्राम आईडी दी है, मुझे मैसेज कर लेना, वरना व्हाट्सएप वगैरह में भी मैसेज कर सकते हैं। तो अभी दोस्तों वीडियो में इतना ही, वीडियो को लाइक जरूर से जरूर करें।